जयपुर स्थित एसएमएस के चिकित्सक डॉक्टर रंजन लांबा पर आय से अधिक संपत्ति के मामले में एसीबी की कार्यवाही के बाद रोज नए खुलासे हो रहे हैं। अब सामने आया है कि डॉक्टर रंजन लांबा के खिलाफ शिकायत मिलने के बाद करीब एक साल से ज़्यादा समय से डॉक्टर रंजन लांबा पर एसीबी नज़र रखे हुए थे। एसीबी ने अपने सोर्स से ही गुपचुप में डॉक्टर रंजन लांबा की प्रॉपर्टियों को चिन्हित किया। इसके बाद एक साथ पाँच जगहों पर सर्च चलाया। सूत्रों की माने तो प्रारंभिक सूचना पर सारी जाँच पूरी होने के बाद चिकित्सक डॉक्टर रंजन लांबा पर आय से 114 प्रतिशत अधिक संपत्ति का प्रारंभिक जानकारी सामने आई है, जिसके बाद एसीबी ने 6 मार्च को डॉक्टर रंजन लांबा, उनकी पत्नी डॉक्टर सुनीता लांबा, उनके पिता रामनिवास लांबा तथा मां के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति का मामला दर्ज किया। इसी 6 मार्च को एसीबी कोर्ट जयपुर से एसीबी के जाँच अधिकारी झुंझुनू एएसपी इस्माइल खान ने पाँच जगहों के सर्च वारंट प्राप्त कर 7 मार्च को सुबह सात बजे एक साथ पाँच जगहों पर सर्च शुरू किया। इधर सामने आया कि एसीबी ने डॉक्टर रंजन लांबा, उनकी पत्नी डॉक्टर सुनीता लांबा, उनके पिता रामनिवास तथा मां के बैंक खातों को भी तुरंत फ्रीज करवा दिया है। अब बैंक खातों के अलावा बैंकों में इस परिवार के लॉकरों को लेकर भी जाँच की जाएगी। वहीं साथ ही साथ एसीबी ने 22 प्रॉपर्टियों के जो दस्तावेज़ जब्त किए हैं, उनकी कीमत का आकलन करवाने की पूरी तैयारी में है। संभवतः शनिवार या फिर रविवार को एसीबी की वैल्यूएशन टीम इन सभी प्रॉपर्टियों की बाज़ार कीमत का आकलन कर एसीबी को रिपोर्ट पेश करेगी। बैंकों की जानकारी और प्रॉपर्टी वैल्यूएशन रिपोर्ट आने के बाद अपनी इस जाँच को आगे बढ़ाएगी। कुल मिलाकर डॉक्टर रंजन लांबा पर लगातार मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। एसीबी में मामला दर्ज होने के बाद लगातार हर दिन एसीबी इस मामले में जाँच प्रक्रिया को बिना रुके आगे बढ़ा रही है। आपको बता दें कि डॉक्टर रंजन लांबा खुद एसएमएस अस्पताल में सर्जन हैं, तो उनकी पत्नी डॉक्टर सुनीता लांबा झुंझुनूं जिला मुख्यालय पर गुड़ा फाटक के पास एस्पार अस्पताल के नाम से निजी हॉस्पिटल का संचालन करती हैं।